हेलो गैस तो कैसे हैं आप लोग तो गैस आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप टाटा नियू अप्लिकेशन से किसी के बैंक अकाउंट में पैसे कैसे ट्रांसफर कर सकते हैं तो गैस अगर आप भी जानना चाहते हैं कि Tata new application से किसी के bank account में पैसे कैसे transfer के जाता है तो आप इस video का इंट तक देख सकते हैं जैसे कि मान लिजे कि अगर कोई UPI use करता है तो आप directly phone number search करते हैं और उसके account में पैसे transfer कर देते हैं अपना UPI pin डाल के लेकिन गैस मान लिजे जो UPI use नहीं करता है जिसके bank account में पैसे transfer करना हो जैसे कि account detail के साथ तो आप कैसे करेंगे वह या आपको इस video में बताने वाला हूँ तो गैसे अगर आप भी जानना चाते हैं कि Tata new application से किसी के bank account में account detail के साथ पैसे कैसे बेजा जाता है तो आप इस video के एंट तक देख सकते हैं तो चले guys पर देर ना करते हैं वीडियो को श्टार्ट करते हैं तो guys अगर आपको इस video पसंद आते हैं इस video को लाइक कर देना और अगर आप मेरे चैनल पर नहें तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस बैल आइकन को भी प्रेस कर लेना तकि आने वाली वीडियो को आगे बलाते हैं मैं आपको बता जाता हूँ कि कैसे आपको टाटा नियू अप्लिकेशन से किसी के अकाउंट में पैसे ट्रांसफर करना है अकाउंट डिटेल के साथ तो guys इसके लिए चलना पड़ेगा हमें अपने मोबाल के स्क्रिन पर तकि मैं आपको प्रेक्टिकली करके दिखा सको तो चली guys पुरा मोबाल के स्क्रिन पर चलते हैं तो guys हम मोबाल के स्क्रिन पर आ चुके हैं तो guys अगर आप टाटा नियू अप्लिकेशन के तरू किसी के बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफर करना है बहुत असानी से तो guys यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सबसे उपर आपको scan and pay लिखा हुआ है send money है और यहाँ पर pay bill है finance है तो अगर आप send money पर क्लिक करेंगे तो इस पर आप जिसको भी पैसे ट्रांसफर करेंगे तो उसका पहले टाटा नियू अप्लिकेशन पर account होना चाहिए उसके बाद आप उनका जो है UPI ID होना चाहिए तो ही आप यहाँ पर account में पैसे भेज सकते हैं ठिक है तो यहाँ पर आप हम इससे नहीं बेज़ेंगे हम account detail के साथ बेज़ेंगे जिसके पास UPI नहीं है जो UPI यूज नहीं करता है तो आपको simply नीचे के side में दिखेगा Tata Pay का एक option है करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आजागा यहाँ पर सबसे पहले आपको add bank account वाले option पर क्लिक करना है जब यहाँ पर आप पैसा भेजना चाहते हैं उनका डिटेल यहाँ पर भरना पड़ेगा आपको जैसे कि उनक तो आपको उनके past book का डिटेल यहाँ पर लेना और यहाँ पर जो जो बोल रहा आपको यहाँ पर भर लेढ़ जैसाए कोма अपको करना है जब आप यहाँ पर click करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि आपके सामने कुछ इसदरीगे का इंटरफेस आजाएगा आपको यहाँ पर दिखाए जाएगा कि आपके किस bank account से पैसे कट के उनके bank account में जाएगे तो यहाँ पर देख सकते हैं आप चाहिए इसको change भी कर सकते हैं ठीक है तो यहाँ पर आपको simply क्या करना है सबसे पहले आपको यहाँ पर amount का option दिख रहा होगा आपको select amount तो आपको यहाँ पर amount डाल देना जितना भी रूपे आप वेजना चाहते हैं example के लिए मैं यहाँ पर 10 रुपे बेच के दिखाऊंगा आपको ठीक है यहाँ पर हमने 10 रुपे लिख दिया है लिखने बाद पे वाले option पर आपको क्लिक करना है जब आप इस पर क्लिक करने बाद यहाँ पैसा है वो ट्रांसफर हो चुका है transaction successful यहाँ पर लिख दिया है invoice number आपके सामने जहाँ पर आप देख सकते हैं कि उपर मेरा Paytm payments bank है इसी में मैंने पैसा बेजा था और मेरा पैसा आ भी गया है ठीक है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको पूरी डिटेल दिख जाएगी आप चाहें तो आपना वाला बंदा जो है अगर यूपिया यूज नहीं करता है तो आप ऐसा उनके बैंक में पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं तो गैस उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप मेरे चैनल प प्रेस करें ना था कि आने वाली वीडियो को नटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके तो चले गास फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो बहुत ही जल तब तक के लिए जैहिंद